नमस्कार दोस्तों, Tech home tips में आपका स्वागत है और आज आपके लिए लाई हूँ 5 मिनट में बनने वाला आसान सा केक, जिसे हम बनाएंगे गैस के ऊपर। कोई झंझट नहीं है, बेसिक से Ingredients के साथ 5 मिनट में झटपट बन जाएगा और इतना डिलीशियस केक होगा कि आप बाज़ार का chocolate cake भी भूल जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बाउल ले लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ 2 अंडे। ये अंडे बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे है, इनका हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप अंडे स्किप करना चाहते हैं तो आप आधा कप दही का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल रूम टेम्परेचर पे अंडे ले लिए हैं और इसके साथ मैं डाल रही हूँ इसमें आधा कप से 2 चम्मच कम चीनी का पाउडर और यहाँ पर 1/4 चम्मच मैं ले रही हूँ तेल। रिफाइंड Oil का यूज़ करेंगे हम यहाँ पर, जिसमें कोई भी फ्लेवर नहीं होता। और अब ये सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। इतने अच्छे से 1 मिनट तक फेंटेंगे ताकि ये तीनों चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ 2 चुटकी नमक। नॉर्मल सॉल्ट है जो हम यूज़ करते हैं, और इसे भी अच्छे से फेंट लेंगे ताकि नमक भी मिल जाए। अब यहाँ डाल रही हूँ मैं 1/4 कप दूध। ये दूध थोड़ा सा गुनगुना है, इसे मैं इसमें डाल दूँगी और इसे भी लगभग 1 से 2 बार हम फेंट लेंगे। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ Cocoa Powder. चॉकलेट पाउडर है दोस्तों, 2 चम्मच डाल रही हूँ क्योंकि गुनगुना दूध डाला था तो इसमें बहुत आसानी से चॉकलेट पाउडर घुल जाएगा, इसलिए यहाँ मैंने गुनगुना दूध लिया था। अब इसे भी अच्छे से फेंट लेंगे ताकि चॉकलेट की यानी कोको पाउडर की कोई भी लम्स इसमें ना रह जाएं। अब ये भी हमारा तैयार है। तो अब मैं यहाँ पर एक स्ट्रेनर यानी एक छन्नी लूँगी और उसमें मैं डालूँगी आधा कप मैदा। छन्नी का इस्तेमाल इसलिए कर रहे हैं ताकि कोई भी गुठली ना रह जाए। 1/4 चम्मच डाला है Baking Soda और आधा चम्मच छोटा चम्मच मैंने डाला है Baking Powder. अब इन सारी चीज़ों को मैं छान लूँगी ताकि ये जो लिक्विड बैटर है इसमें आ जाए। अब देखिए, छन्नी का इस्तेमाल किया था तो ये छोटे मोटे जो लम्स थे वो हट जाएंगे और अब हम इन्हें देखिए अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्सिंग का मेथड भी आप देखिए, एक ही तरफ को घुमाएंगे, कट एंड फोल्ड मेथड का इस्तेमाल करेंगे, बहुत फेंटना नहीं है इसको। तो देखिए इस तरह का हमारा बैटर बन गया है। थोड़ा अभी कंसिस्टेंसी इसकी लिक्विड है। तो यहाँ पर अब मैं इसमें 1/4 कप मैदा और डालूंगी। आधा कप पहले डाला था, 1/4 कप और डाल दिया, तो यानी टोटल 3/4 कप मैंने इसमें मैदा डाला है। और इसे भी देखिए छान लूँगी और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने मैदे को भी इसमें मिला लिया है और अब इसकी कंसिस्टेंसी देखिए थोड़ा सा थिक हो गई है। तो यहाँ पर मैं 2 बड़ा चम्मच गुनगुना दूध इसमें और डाल दूँगी और यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी सेट हो जाएगी। ये वाले स्टेप में आप ध्यान दीजिएगा क्योंकि मैदे की क्वालिटी भी अलग अलग होती है और अंडा आपने डाला है वो भी, तो आपको कंसिस्टेंसी चेक करनी है कि ये हमें बिल्कुल इसी तरह की कंसिस्टेंसी चाहिए। यहाँ पर देखिए एक पुरानी सी मेरे पास छोटी सी कढ़ाई है जो पहले नॉनस्टिक थी और अब ये नॉनस्टिक नहीं रह गई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो मैंने Oil से उसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है और एक बटर पेपर ऊपर से लगा दिया है।
बटर पेपर को बहुत ध्यान से अच्छे से बिल्कुल स्टिक कर दीजिएगा, क्योंकि अगर बटर पेपर अच्छे से नहीं लगा होता है तो कभी-कभी केक पे चिपक जाता है और फिर निकालना बहुत टफ हो जाता है। तो यहाँ हमारी कढ़ाई बिल्कुल रेडी हो गई है और अब हमने जो केक का बैटर तैयार किया है वो मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए, आप कढ़ाई देख के समझ सकते हैं कि ऐसा कुछ नहीं है कि नॉन स्टिक कढ़ाई होनी चाहिए या बहुत अच्छी कढ़ाई होनी चाहिए। किसी भी बर्तन में आप इस केक को बना सकते हैं। ऊपर से मैंने थोड़े से चोको चिप्स डाल दिए हैं जो केक को और ज़्यादा रिच लुक देगा और बहुत ज़्यादा टेस्ट इसका बढ़ा देगा। तो ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी गैस को बिल्कुल लो आंच पे मैंने ऑन कर दिया है गैस फ्लेम को, और ऊपर ये कढ़ाई रख दी है और ऊपर से एक ढक्कन लगाकर इसको लगभग 5 से 6 मिनट तक धीमी आंच पे हमें कुक करना है। और 5 से 6 मिनट हो गए हैं दोस्तों। अब मैं इसे उठा के देखती हूँ ढक्कन को। ढक्कन काफ़ी गर्म है तो मैंने कपड़े से उठाया और अब मैं इसमें एक स्टिक पतली सी डाल के देखूंगी। आप टूथपिक का इस्तेमाल कर सकते हैं या तो नाइफ़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जस्ट टू चेक कि ये अच्छे से पका है कि नहीं। और केक अच्छे से पक गया है, बिल्कुल ड्राई निकल के आ रहा है देखिए स्टिक। तो यानी अब गैस को कर देंगे बंद और इसको मैं निकाल दूंगी पैन को। अभी क्योंकि हमने पीछे बटर पेपर लगाया था तो ये बहुत आसानी से दोस्तों निकल जाएगा। बस इसे एक किसी भी फ्लैट सरफेस पे आप पलट दीजिए और देखिए आपका ये कितनी आसानी से निकल गया है। पीछे से देखिए अभी बटर पेपर कितनी आसानी से निकल जाएगा। बिल्कुल देखिए केक कितना परफेक्टली पीछे से भी कुक हुआ है, बिल्कुल जला भी नहीं है और बिल्कुल अच्छे से हमारा केक बन के रेडी है। और चोको चिप्स की वजह से कितना शानदार लग रहा है। अभी थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे क्योंकि ये इंस्टेंट केक है। आजकल गर्मियों का मौसम चल रहा है, बच्चे घर पे हैं और उन्हें कुछ भी झटपट से चाहिए, तो ये बिल्कुल झटपट बनने वाला केक है। तो इसे बहुत देर तक, आधा घंटा 1 घंटे तक ठंडा होने का तो ये सवाल ही नहीं होता। तो दोस्तों 5 मिनट के लिए बस मैं इसे ठंडा करूंगी और इसे झटपट काटेंगे क्योंकि ये बच्चों के लिए बना है और ज़्यादा देर तक तो हम इसे रख नहीं सकते, क्योंकि अगर ये इतनी जल्दी 5 मिनट में बन गया है तो आधा घंटा रखने का कोई फ़ायदा नहीं। तुरंत काट के देखिए ये केक रेडी है और बच्चे भी बैठ चुके हैं इसे खाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए केक कितना मॉइस्ट, कितना परफेक्ट बना है और देखिए इसका परफेक्ट सा स्पॉन्ज भी आया है। देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है कि 5 मिनट में बना हुआ केक, नहीं ना? तो आप भी झटपट से इस केक को ट्राई कीजिएगा, बहुत ही परफेक्ट केक बना है। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और घर में बच्चों को ये कैसा लगा। जल्दी मिलती हूँ एक और वीडियो के साथ।